नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishant ज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी साथियों का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो में। मित्रों, काफ़ी दिनों के बाद कुछ हमारी व्यक्तिगत समस्याएं थीं जिस वजह से मैं आप तक वीडियो नहीं दे पा रहा था। आज से यह श्रृंखला मैं फिर से शुरू कर रहा हूं और कल से जो है लगातार आपको पढ़ाई लिखाई से रिलेटेड जो भी चीज़ें मेरे सामर्थ्य के अनुसार हो सकती हैं मैं आप तक प्रोवाइड कराने का प्रयास करूँगा। है कौन विघ्न ऐसा जग में टिक सके मानवों के आगे, मानव जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है। हमारे सामने बहुत बड़ी बड़ी कठिनाइयाँ आए, उससे मुझे कोई मतलब नहीं है, बस हमें दिन रात अनवरत निरंतर अपने टारगेट को ध्यान में रखते हुए कार्य करना है। निश्चित तौर पे वो दिन दूर नहीं जिस दिन हम सफलता के बहुत करीब होंगे और सफलता के परचम पर भी होंगे। लेकिन उसके लिए ज़रूरी यह है कि हम अपने किसी भी विषम परिस्थितियों से हार न माने, मैं अपने लक्ष्य को याद रखें, ठीक है, मैं मतलब हम लोग, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो में मैं आप, आप तक यह सूचना दे रहा था कि आज मैं, आज से मैं श्रृंखला शुरू करूंगा। आपकी जो जो मांगे हैं, जो जो आप हमसे चाहते हैं, जो आप हमारे द्वारा मतलब कि प्राप्त करना चाहते हैं, मैं आपके लिए क्या करूं, वो सब चीज़ें आप जो है नीचे कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है, आप सभी भाई बहन लिख सकते हैं मैं आपके लिए क्या करूं। कुछ लोग यूपी टेट के मैथ के लिए कह रहे हैं, कुछ लोग यूपी टेट के जो है संस्कृत के लिए कह रहे हैं, और कुछ लोग जो है डीएलएड के फोर्थ सेमेस्टर के मैथ के लिए कह रहे हैं, कुछ लोग सेकंड सेमेस्टर के मैथ के लिए कह रहे हैं। तो सबकी मांगे तो मैं नहीं पूरा कर सकता हूं, लेकिन मेरा सामर्थ्य जहां तक हो सकता है मैं आपको वहां तक पहुंचाने का प्रयास करता रहूंगा, ठीक है। चलिए आज के वीडियो में आप सभी को इक्कीस बैच, बाईस बैच, तेईस बैच के पूरी तरीके से जितना भी डीएलएड का छात्र है, निश्चित तौर पे जो भी बच्चा इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस से डीएलएड कर रहा है, बीटीसी कर रहा है या शिक्षक बनने की कोशिश कर रहा है, मैं इतना दावे के साथ कह सकता हूं कि Nishant ज्ञान से जरूर परिचित होगा, कभी ना कभी वह इस वीडियो को या इस चैनल को जरूर विजिट किया होगा। तो मैं आप सभी से आग्रह करता हूं कि ऑथेंटिक जानकारी के लिए, ऑथेंटिक पढ़ाई के लिए और आने वाले समय में अपने आप को निश्चित रूप से एक सफल इंसान बनाने के लिए आप जरूर हमसे जुड़े। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हम आपके साथ हैं, कोई लीपा पोती वाली बात नहीं भाई, जो बात सत्य है उस सत्य बात को मैं पूरी सत्यता और प्रतिष्ठा के साथ रखना जानता हूं। कोई मुझे पैसे की दलाली बिल्कुल भी नहीं करनी आती है, मुझे विप्स से कोई मतलब नहीं होता है। हाँ, जो सत्य है वो सत्य है। मैं हमेशा कहता हूं डीएलएड का अगर बच्चा, अगर कोई डीएलएड का बच्चा डीएलएड के लिए प्रॉपर क्लास खोज रहा है यूट्यूब पर कि डीएलएड के लिए मैं शिक्षण adhigam का सिद्धांत कोई पढ़ाएगा तो पढ़ूंगा, डीएलएड के लिए कोई हिंदी पढ़ाएगा तो पढ़ूंगा, मैंने आज दो साल पहले से लिख के दे दिया था, जो बच्चा ऐसा कर रहा है वो लिख के ले ले, उसकी जीवन में कभी नौकरी नहीं लगने वाली है। उसका कारण क्या है? उसका कारण यह है कि भैया कंपटीशन बढ़ रहा है। कंपटीशन बढ़ने के बाद अब आपको क्या, अब आपको ऑनलाइन, ऑनलाइन तो वही चीजें करनी चाहिए ना जो आपको नहीं समझ में आती है। ऑफलाइन की तरफ लोगों को शिफ्ट करना पड़ेगा। अभी चार दिन पहले जूनियर असिस्टेंट का एग्जाम हुआ है, चार दिन पहले हुआ है। जो बच्चा जूनियर असिस्टेंट देकर के आया है, जिन्होंने ऑनलाइन पर भरोसा किया था, आज वो पचास के नीचे ही खून फेंक दिए हैं, उन्हें मतलब खत्म हो गए हैं।
ऐसी स्थिति हो गई है। अब आपको जो है ज़्यादा से ज़्यादा स्वाध्याय करना पड़ेगा, जो कि मैं बिल्कुल बहुत दिनों से कह रहा हूँ, ठीक है। चलिए ज़्यादा बातें न करते हुए मैं आपके कुछ सवाल थे जिन सवालों का जवाब दे देता हूँ। कल से मैथ वगैरह जो भी मैं, मेरे से हो सकेगा मैं पढ़ाना शुरू कर दूंगा। इक्कीस बैच का बच्चा पूछ रहा है थर्ड सेमेस्टर का रिजल्ट कब तक आएगा, ठीक है। थर्ड सेमेस्टर का और बाईस बैच का बच्चा फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट ढूंढ रहा है। तो मैं आपको बता दूं, लगातार जो आप रिजल्ट रिजल्ट कर रहे हो ना, आपकी कॉपी 25 तारीख तक जांची गई है, ठीक है। आपकी कॉपी जो है 25 अगस्त तक आपकी कॉपी जांची गई है। अब आपकी कॉपी जचाई बंद हो चुकी है, बहुत ही जल्द आपके हाथों में रिजल्ट होगा। आपके जो प्रैक्टिकल वगैरह चल चल रहे हैं या कहीं कहीं पर हो गए होंगे, कहीं कहीं पर हो रहे होंगे, बहुत जल्द उसकी भी लिस्ट आएगी और आपसे जो है प्रैक्टिकल के नंबर मांग लिए जाएंगे। और ऐसा होता हो, मैं काफ़ी दिनों से इस इस लाइन से थोड़ा सा बाहर था, मुझे जानकारी नहीं है, लेकिन ऐसा हुआ भी होगा कि आपसे प्रैक्टिकल के नंबर मांग भी लिए गए होंगे। तो जो मुझे जानकारी मिली है, 20 तारीख, 20 सितंबर के बाद आपका रिजल्ट आने की पूरी संभावना है। 20 सितंबर से पहले कोई संभावना नहीं है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। थर्ड सेमेस्टर के बच्चों का भी रिजल्ट और फर्स्ट सेमेस्टर के बच्चों का भी रिजल्ट 20 तारीख तक आ जाएगा। और 23 बैच वाले बच्चे, काफ़ी बच्चे हमसे संपर्क कर रहे हैं जो नए नए एडमिशन लेने वाले हैं। तो नए नए एडमिशन लेने वाले बच्चों, मैं आपको बता दूं, आप डीएलएड की तरफ आ रहे हैं, एक बहुत अच्छा मौका है आप आप लोगों के लिए, क्योंकि जो आगे स्थिति बन रही है हर एक जगह उत्तर प्रदेश सरकार हर जगह गिना रही है कि प्राथमिक शिक्षा में हमारा समानुपात और अनुपात बराबर है और हमें जो है शिक्षकों की आवश्यकता नहीं है। अगर शिक्षक भर्ती आती है तो इक्कीस बैच, बाईस बैच, इक्कीस बैच वाले बच्चे तो टन टनाटन हो जाएगा, वो लोग अच्छे से सेट हो जाएंगे। लेकिन अगर वैकेंसी नहीं आती है, तेईस बैच के बच्चों को भी मौका मिलने वाला है 2026 में। अगर वैकेंसी 2024 में नहीं आती है तो मैं ये गारंटी दे सकता हूं 2026 तक वैकेंसी आप भूल जाइए, 2024 का चुनाव ही इनका लास्ट होगा, ठीक है। और जिस तरीके की प्रक्रियाएं चल रही हैं वो पॉजिटिविटी नहीं ला पा रही हैं, ठीक है। क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, आपको बीस पच्चीस सितंबर तक चीजें मैं क्लियर करके बताऊंगा। अभी कुछ भी बोलना जल्दबाजी होगा, ठीक है। और मैं आपको बता दूं, जो बच्चे यूपी टेट के बारे में लगातार पूछते रहते हैं, भैया हम यूपी टेट की तैयारी करें या ना करें। ctet की परीक्षा आप लोगों ने देकर के आया, काफ़ी बच्चे ctet में अच्छा किए हैं, 115, 116, 120 नंबर पाए हैं। नंबर से कभी भी आपका आकलन नहीं हो सकता, मैं आज कह रहा हूं, हमेशा कहूंगा, नंबर से कभी आकलन नहीं होता है। कोई बच्चा 90 पाया है वो भी पास है, एक सौ उनचास पाया वो भी पास है। अभी एकेडमिक मेरिट में यूपी टेट का मार्क जोड़ा जाएगा कि नहीं जोड़ा जाएगा, इसमें भी कोई लिखित प्रमाण नहीं है। मैं कहूंगा कि नहीं ही जोड़ा जाएगा अगली भर्ती में, उसके बाद वाली वैकेंसी में हो सकता है, लेकिन जो जस्ट अगली वैकेंसी आने वाली उसमें तो नहीं लगता है कि यूपी टेट का एक बटे चार जोड़ा जाएगा। लेकिन जो भी बच्चा ctet दे करके आया है उसको तो यूपी टेट देना ही चाहिए। क्यों? क्योंकि आप सभी लोग जान रहे हैं हर एक राज्य से जब राज्य वैकेंसी अपना परीक्षा करवा रही है तो काफी राज्यों में ctet को बाहर कर दे रहे हैं। तो अपनी सिक्योरिटी के लिए आप लोग यूपी टेट जरूर दीजिए, ठीक है। और यूपी टेट में जैसे आप ctet में 115 लाने का प्रयास किए हैं, वैसे ही आप यूपी टेट में भी 115 लाने का प्रयास करिएगा। प्राथमिक वाले बच्चे, ठीक है, 115 लाने का प्रयास करिएगा, जिससे भविष्य में आपको अगर एकेडमिक मेरिट में एक बटे चार इसका जुड़ता भी है तो भी आपको कोई समस्या ना हो, ठीक है। और बीएड और डीएलएड वाली जो बात है, लगातार बच्चा हमसे कह रहा था भैया तेईस बैच के बच्चे, जो भी बच्चा तेईस बैच का है, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को आप बताइए, है ना, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा हमसे जुड़े, क्योंकि मेरा लक्ष्य अलग है और लक्ष्य अलग होने के साथ साथ मेरा विजन क्लियर है, मुझे क्या करना है सब कुछ स्पष्ट है, पहले से ही मैं लिखित रखता हूं कि हमें जीवन में क्या करना है, ठीक है। उसी तरीके से मैंने इक्कीस बैच का टारगेट किया, बाईस बैच को टारगेट किया, अब तेईस बैच को भी टारगेट कर सकता हूं और करूंगा भी, ठीक है। शुरू से ही हमारा लक्ष्य अलग होता है कि मैं क्या करने वाला हूं, अगला स्टेप क्या बढ़ाने वाला हूं, पहले से मैं निश्चित करके रखता हूं। तेईस बैच के बच्चों के लिए बहुत ही स्वर्णिम अवसर है, आप डीएलएड कर रहे हैं, आप इस क्षेत्र में आ रहे हैं, बहुत स्वर्णिम अवसर है, आप बेहतर करेंगे। बस आप लोग एडमिशन लीजिए, उसके बाद मैं बताता हूं आपको करना क्या है, ठीक है। जो बच्चे लगातार पूछते रहते हैं कि बीएड और डीएलएड वाले मामले में, ठीक है, लगातार हमारे पास मैसेज आते रहते हैं, भैया अब क्या ऐसा हो सकता है कि फिर से बीएड को अंदर कर दिया जाए, क्या फिर से जो है अध्यादेश ला करके बीएड को अंदर किया जा सकता है। तो देखिए, मैं जब 21 बैच या 20 बैच जब भी मैं वीडियो बनाता था तो मैं हमेशा कहता था कि जो एनसीटीई का जो गजट है निश्चित तौर पे उसमें बहुत सारी खामियां हैं, उसका पक्ष बिल्कुल कमजोर है बीएड का, ठीक है। अध्यादेश आएगा कि नहीं आएगा मैं इस पर कोई मुहर नहीं लगा सकता, क्योंकि मैं कुछ आ, ऐसा तो बात है नहीं कि मैं जो बोल दूंगा वही होगा, कह नहीं सकता हूं। लेकिन इतना जरूर कह सकता हूं 99% उम्मीद है कि अध्यादेश नहीं आने वाला है। आपके लिए बड़ी बात हो सकती है कि अध्यादेश आ जाएगा, बीएड का बच्चा प्राइमरी में मास्टर हो जाएगा, लेकिन जो सरकार में बैठे हैं, जो सरकार चला रहे हैं, उनके लिए एक बहुत छोटी बात है, बहुत छोटी बात है। आप लोग मास्टर बनो या ना बनो उनसे कोई मतलब नहीं है। अगर अध्यादेश की बात होती और अगर इस तरीके की कोई बात होती, एक लाख छत्तीस, एक लाख लगभग सैंतीस हजार शिक्षा मित्र जो है 2017 25 जुलाई को एक झटके में सुप्रीम कोर्ट बाहर कर देती है। क्या उन, उस समय इन लोगों की संख्या कम थी? दो दो तीन तीन साल वेतन पाने के बाद बच्चे बाहर हुए थे शिक्षा मित्र वाले। उन्होंने खुद दबाव बनाया था। उस समय केंद्र में भी भाजपा की सरकार थी, राज्य में भी भाजपा की सरकार थी, और उसके जस्ट बाद जो है 2019 में लोकसभा चुनाव भी होने वाला था, लेकिन फिर भी कोई अध्यादेश नहीं लाया गया। क्यों नहीं लाया गया? क्योंकि उनके लिए बहुत छोटू सी बात है, ठीक है। वो चाहते तो मास्टर बना देते, लेकिन नहीं किए, ठीक है। तो ये बहुत नॉर्मल बात है। अध्यादेश आने की जो बात चल रही है, बिल्कुल मैं तो कहता हूं शून्य है, नहीं आ सकता है, लेकिन कुछ भी हो सकता है। ए, आप सभी लोग जानते हैं राजनीतिक हस्तक्षेप हर जगह होता है, चाहे वो कोई भी वैकेंसी हो। आप भी सरकार में रहेंगे या आप भी कोई सर्वे सर्वा रहेंगे तो आप अपना हित चाहने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा कार्य करेंगे, वो हर कोई करता है, चाहे कोई सरकार में रहे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आज से मैं वीडियो देना शुरू किया हूं, आप सभी लोग सपोर्ट करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो है आप अपने साथियों तक इस वीडियो को पहुंचाइएगा। मैं आज से शुरुआत कर रहा हूं, कल से मैं जो भी आप कहेंगे, जो भी आप नीचे लिखेंगे, मैं शुरुआत कर दूंगा। कुछ बच्चा संस्कृत के लिए लगातार बोल रहा था, भैया संस्कृत मेरे को बिल्कुल भी समझ में नहीं आती है, तो अगर आप कहेंगे तो मैं एक वीडियो संस्कृत का दूंगा, ठीक है। देखिएगा आप लोग लगातार ही मत कहिएगा दिन भर में पाँच पाँच वीडियो दीजिए, छः छः वीडियो दीजिए, मेरा ऐसा कोई तनिक भी उद्देश्य नहीं होता है कि मैं दिन भर में छः वीडियो दूँ, लेकिन हाँ एक दो वीडियो अगर मुझसे हो सकता है मैं करने का प्रयास करूँगा, ठीक है।
और यूपी टेट के नोट्स को लेकर के जो बच्चे कहते हैं ctet, UP TET के ईवीएस और सीडीपी का नोट्स मेरा तैयार है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया, आप वहां से उसे ले सकते हैं। अभी वो नोट्स बिल्कुल हैंड रिटन आपको हैं, उसके बाद मैं इसे प्रिंटेड भी करवा रहा हूँ लगभग 10-15 दिनों में। ये नोट्स जो है उसी जहाँ पे आप इस ज्वाइन करेंगे ना वहीं पर आपको जो है प्रिंटेड फॉर्म में मिल जाएगा, notes plus previous year question दोनों मिल जाएगा। मैं दो ही विषय अभी तैयार करवा पाया हूँ, धीरे धीरे ये आगे भी बढ़ेगा। ईवीएस भी, हिंदी भी तैयार करवाऊंगा, संस्कृत भी तैयार करवाऊंगा, मैथ भी तैयार करवाऊंगा। पूरा प्लान है, जो भी होगा वो आगे आप सभी के सहयोग से ही संभव हो सकता है। और आप सभी के आत्मीय लगाव की वजह से काफ़ी दिनों से काफ़ी बच्चे हमारे पास मैसेज करते थे भैया आपकी तबीयत ठीक है, आप कैसे हैं, आपका कुछ हो तो नहीं गया, कोई दिक्कत है तो बताइए। तो इस सभी के जो कमेंट आए उसके लिए मैं हृदय से बहुत आभारी हूँ। बिल्कुल मेरी कोई परिकल्पना नहीं थी कि ऐसा भी मेरे साथ होगा कि काफ़ी बच्चे हमसे जुड़ेंगे, ऐसा मेरे साथ ऐसा बिहेव करेंगे। एक आपका अच्छा व्यवहार ही मुझे जो है कुछ आगे अच्छा करने के लिए प्रेरित करता है। मैं भी कभी-कभी किंग कब तक विमूढ़ होने की स्थिति में आता हूँ, क्या करूँ क्या ना करूँ, कैसा करूँ, ठीक है। लेकिन आप सभी के जो पॉजिटिव रिस्पांस होते हैं उससे हमें लगता है कि जो मैं कार्य कर रहा हूँ निश्चित तौर पे हमारे हमारे साथ ईश्वर अच्छा ही करेंगे और अच्छा कर रहे हैं। आप लोगों का सहयोग रहा तो निश्चित तौर पे आने वाला समय आपका होगा, अपना होगा और हम लोग मिल करके एक स्वर्णिम इतिहास रचने वाले होंगे। ये निश्चित है कि कुछ भी होता है, कोई अच्छा कार्य होने वाला होता है तो उसके लिए समय लगता है और जब समय लगता है तो मकान बहुत मजबूत बनता है। कोई भी मकान बनाइए, अगर उसकी नींव मजबूत है और उसमें समय लगा है तो निश्चित तौर पे मकान बहुत बेहतर मकान होगा, दिल्ली के लाल किला जैसा होगा, ठीक है। चलिए आखिरी लाइन बोल करके वीडियो को समाप्त करूंगा। कोई भी बच्चा अब एक कमेंट नहीं करेगा कि भैया हमारा रिजल्ट कब तक आएगा। कोई भी बच्चा जो है अब एक कमेंट नहीं करेगा कि उसका परीक्षा कब तक होगा। नवंबर से पहले आपकी परीक्षा नहीं होगी, 20 नवंबर के आसपास आपकी परीक्षा होगी, उसके पहले आपकी परीक्षा नहीं होगी। 20 नवंबर के बाद ही आपकी परीक्षा होगी, चाहे वो फोर्थ सेमेस्टर की परीक्षा हो, चाहे वो सेकंड सेमेस्टर की परीक्षा हो, ठीक है। अब कुछ बच्चा 23 बैच वाला बच्चा कहेगा हमारा पेपर कब होगा। आपका पेपर जो है नवंबर में तो आपकी क्लासेज स्टार्ट होंगी, आपका पेपर अगली साल मई जून में होगा, ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आई है। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों तक शेयर करिएगा और 23 बैच के हर एक बच्चे को जोड़ने की जिम्मेदारी मैं आपके कंधों पर देता हूं, क्योंकि हर एक बच्चा हमसे जुड़ेगा तो हम आगे बढ़ेंगे। निश्चित तौर पर आपके लिए जो मैं विजन लेकर के चला हूं वो विजन तभी पूरा होगा जब हमारे पास संख्या बल अधिक होगी, ठीक है। चलिए आखिरी लाइन बोल करके वीडियो को समाप्त करूंगा। यही जज्बा रहा तो मुश्किलों का हल भी निकलेगा, जमी बंजर हुई तो क्या वहीं से जल भी निकलेगा। न हो मायूस न घबराई अंधेरे से मेरे साथी, इन्हीं रातों के दामन से सुनहरा कल भी निकलेगा। अगर निश्चित तौर पे आपने अपना निरंतरता नहीं छोड़ा, अहर्निश परिश्रम करना नहीं छोड़ा, अपने टारगेट को आपने नहीं छोड़ा, चाहे दो ही घंटा पढ़ते हैं चाहे एक ही घंटा पढ़ते हैं, अगर पढ़ते रह गए आप तो निश्चित तौर पे आपकी नौकरी लगेगी। और नौकरी ना लगे ये अलग बात है, लेकिन आप एक सफल इंसान जरूर बनेंगे, मैं ये गारंटी दे सकता हूं। और जिसने सो करके अपना दिन बिता दिया, मैं गारंटी दे सकता हूं कि उसका सिलेक्शन भी नहीं होगा और एक सफल इंसान नहीं, और रेहड़ी ठेला और किसी कंपनी में घास खोदने के लिए दस हजार की नौकरी के लिए मजबूर होगा। जो आपका ये समय चल रहा है निश्चित तौर पे स्वर्णिम समय है, और इस स्वर्णिम समय को स्वर्णिम बनाने के लिए आपको रातों की नींद जगनी पड़ेगी, आपको अपने डिस्ट्रैक्शंस वाले एरिए को छोड़ करके, अपने कंफर्ट जोन से छोड़ करके बाहर आना पड़ेगा और अपनी लड़ाई अपने आप से लड़नी पड़ेगी। ठीक है, चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। हमारा समर्थन करने के लिए मैं आपका हृदय से आभारी हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।